सो हेलो स्टूडेंट, जैसे आपको पता है कि हम आपको बताने वाले हैं कि मैथमेटिक्स में जो आपका पेपर होने वाला है उसमें 2018, 19 और 20 में क्वेश्चन क्या आया हुआ था और आपके कौन से क्वेश्चन इसमें से हैं जो आपको करके जाना है, क्योंकि आज क्योंकि इस बार के मॉडल पेपर के अकॉर्डिंग जो आपको जो क्वेश्चन पूछे जाएगा उसमें थोड़ा सा पैटर्न में चेंज है, यानी जो नंबर्स कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो कितने मार्क्स से पूछे जाएंगे वो डिफरेंट है। जैसे आप सबको पता है कि इस बार जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपको वो सब्जेक्टिव में टू मार्क्स, थ्री मार्क्स और फाइव मार्क्स के रहने वाले हैं। तो उसी के अकॉर्डिंग क्या करना है आपको यहाँ पर क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी करनी है, ठीक है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, हम आप बात करें टू थाउजेंड एटीन पेपर की बात कर रहे हैं, तो टू थाउजेंड एटीन पेपर में बात करें तो आप देख सकते हो आपको जो क्वेश्चन यहाँ पर पढ़ने हैं तो उस पर बताता हूँ कि आपको यहाँ पर कौन कौन से क्वेश्चन करने हैं। जैसे आपको यहाँ पर नजर आ रहा होगा कि आप जो पहला क्वेश्चन करोगे, एक तो आप क्वेश्चन कर लोगे ये क्वेश्चन टू है ना, find the value of sine inverse tan inverse x sine into tan inverse x plus cot inverse x की वैल्यू, यानी क्वेश्चन नंबर आप टू कर लोगे अच्छे तरीके से ना, क्वेश्चन नंबर टू आपको कर लेना है, क्वेश्चन नंबर टू कर लोगे, ठीक है। इसके बाद आप क्वेश्चन कर रहे हो तो एक क्वेश्चन नंबर फोर कर लेना, ये ना, ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है वन मार्क्स या फिर टू मार्क्स में ऐसा क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है। तो एक क्वेश्चन नंबर टू हो गया, एक फोर हो गया, ठीक है। बात करते हैं find the slope of tangent, इसको भी कर लेना है ना, स्लोप ऑफ टेंजेंट कैसे फाइंड आउट करते हैं, क्वेश्चन फाइव कर सकते हो। बात करते हैं नीचे आते हैं क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, तो क्वेश्चन में आपको और नीचे आते हैं तो क्वेश्चन नंबर एक आप सिक्स कर लेना है ना, हमें D Y by D x की वैल्यू निकालनी है, यानी, यानी कि हमें फर्स्ट यानी हमें फर्स्ट डेरिवेटिव ऑफ वाई निकालना है, ठीक है। इस पर एक क्वेश्चन आता है इंटीग्रेशन का, छोटा सा क्वेश्चन है, इस छोटा सा क्वेश्चन को आप चाहे तो देख सकते हैं, ये क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव में भी पूछा जा सकता है, ठीक है। क्वेश्चन बड़ा सिंपल सा है, है ना। अ, बाकी जिसको डाउट होगा वो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लोगे, वहां पर आके क्वेश्चन जो भी होगा आके पूछोगे, है ना। बाकी जो स्टूडेंट होंगे वो एक दूसरे की हेल्प करेंगे, ठीक है, या फिर जो भी होगा एक दूसरे की हेल्प करेंगे। क्वेश्चन नंबर एक एट आप फाइंड कर सकते हैं, मैं यूनिट वेक्टर पूछा जाता है, क्वेश्चन नंबर एट देख लेना। एक आता है find the projection of vectors, है ना, तो वेक्टर्स में एक क्वेश्चन है जो कि आपका इंपॉर्टेंट है, इस चीज को आप ऐसे पढ़ सकते हैं। वैसे एक डायरेक्शन कोसाइन और डायरेक्शन रेशियो आप निकालना सीख सकते हैं, क्योंकि ये भी क्वेश्चन आपके वन मार्क्स में एमसीक्यू में क्वेश्चन आ सकता है, तो ये क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट हो गए। बात करें सेक्शन बी वाले क्वेश्चन में बात करें तो आप यहाँ पर एक क्वेश्चन देख सकते हो, है ना, कौन कौन सा क्वेश्चन कर सकते हो। तो इसमें आप क्वेश्चन नंबर एक इलेवेंथ नंबर अगर आपको कहा जाए तो इलेवेंथ नंबर आप देख सकते हो कोई एक पार्ट, ठीक है। ट्वेल्थ नंबर में इतना बड़ा क्वेश्चन नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पर देखो टेन के टोटल कितने टर्म है, फोर टर्म है, तो फोर टर्म नहीं, आपसे मैक्सिमम टू या थ्री टर्म वाले पूछे जाएंगे, है ना। तो बस वही दो, वही वही जिसमें टू टर्म टेन इनवर्स के दो टर्म या तीन टर्म वही करना, इससे ज्यादा नहीं, क्योंकि इसमें आपको टाइम टेकन ज्यादा लग जाएगा, ठीक है। थर्टीन नंबर आप शायद प्रैक्टिस कर सकते हो, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है ना, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, इस चीज का प्रूफ कर लेना, ठीक है, इसी को प्रूफ करना है, ये क्वेश्चन प्रूफ आप कर लोगे जरूर, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका जब थ्री मार्क्स में पूछा जाएगा तो डिटर्मिनेंट्स में ऐसे क्वेश्चन आने के अच्छे चांसेस होते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है ना, अच्छा क्वेश्चन है ये, इसको प्रैक्टिस करना जरूर से, ठीक है। बात करेंगे और हम आते हैं नीचे क्वेश्चन की बात करते हैं, तो क्वेश्चन नंबर एक आपका कंटिन्यूटी वाला क्वेश्चन है ना, इस कंटिन्यूटी वाले क्वेश्चन को भी आप देख लेना, है ना, साफ साफ शायद आपको दिख नहीं दिख रहा हो, लेकिन क्वेश्चन के बाद देख सकते हो अच्छे तरीके से। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन करना, फिफ्टीन मत करना, है ना, फिफ्टीन मत करना अभी, बस फोर्टीन कर लेना, जहां पर हमें कंटिन्यूटी वाली क्वेश्चन दी हुई है।
ठीक है, पर अगला क्वेश्चन आता है divide D by D x की निकालनी है, इसका बी पार्ट कर लोगे, बी पार्ट इंपॉर्टेंट है है ना, फिफ्टीन का ए नहीं बी पार्ट कर लोगे। सिक्सटीन में आते हैं तो सिक्सटीन नंबर में ग्राफ फ़ंक्शन इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग, जैसा आपको पता है कि मैक्सिमम मिनिमम का क्वेश्चन तो इस चैप्टर से आने वाला है, लेकिन ये आपसे इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग पूछा भी जा सकता है, नहीं पूछा जा सकता है, तो आप इसको चाहो तो प्रैक्टिस कर सकते हो, है ना। तो क्वेश्चन सिक्सटीन का बी पार्ट मत करना, है ना, बी पार्ट मत करना। आते हैं सेवनटीन में, तो सेवनटीन में ये वाले क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। सेवनटीन देखो इंटीग्रेशन वाले क्वेश्चन आप जरूर करके जाओगे, क्योंकि इंटीग्रेशन से आपके दो क्वेश्चन आएँगे थ्री मार्क्स के, जो कि आपका रहेगा इनडेफिनिट इंटीग्रेशन से, ठीक है। तो सेवनटीन एटीन में आप क्वेश्चन देख सकते हो, इस क्वेश्चन को आप प्रैक्टिस कर सकते हो, कुछ करना नहीं है, है ना। ये कुछ बेसिक्स आपके पार्शियल फ्रैक्शंस वाले कुछ क्वेश्चंस आते हैं, है ना, कुछ स्टैंडर्ड हमारे फॉर्मूले होते हैं उस पर रहता है, कुछ हमारे पास सब्स्टिट्यूशन वाले क्वेश्चंस होते हैं, इसको आप प्रैक्टिस जरूर कर लोगे, ठीक है। मैक्सिमम क्वेश्चन देखोगे आपको एनसीईआरटी मिल जाएगा, बाकी एनसीईआरटी से क्वेश्चन कहाँ पर है वो भी हम आपको जल्दी बता देंगे, ठीक है। इस पर क्वेश्चन नंबर का बी पार्ट मत करना है ना, लिमिट एज सम वाला पार्ट नहीं आता है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन हर साल एक क्वेश्चन पूछा जाता है जहाँ पर आपको कुछ नहीं करना पड़ता है ना, जीरो से पाई बाई टू ऐसी वैल्यू दी रहती है और इस सब का जो आंसर आता है वो पाई बाई फोर आता है ना, इसका आंसर पाई बाई फोर आएगा, कैसे आएगा आप निकाल के जो कोई करना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर साल आता है, इस बार भी मॉडल पेपर में आपको एक ऐसा क्वेश्चन ही दिया हुआ है, ठीक है। इसमें बस एक हम प्रॉपर्टी का यूज करते हैं ना, प्रॉपर्टी ऑफ डेफिनेट इंटीग्रल्स का हम यूज करते हैं और कुछ नहीं, ठीक है। ट्वेंटी नंबर कर लेना, ट्वेंटी नंबर में है ना हमें क्या दिया, हमें तीन वेक्टर्स कुछ दिए हैं, करा कि लैम्डा की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, ठीक है। क्वेश्चन देख सकते हो यहाँ पर कि हमें वेक्टर तीन वेक्टर दिए हैं, ए बी और सी वेक्टर हमें दिए हुए हैं। कह सकते हैं कि ए प्लस लैम्डा बी सी के परपेंडिकुलर है, है ना। तो क्या करोगे, ए प्लस लैम्डा बी पहले निकाल लोगे, क्या करना है इसमें सिंपल आपको ए प्लस लैम्डा बी पहले निकाल लेना, ए प्लस लैम्डा बी, और इसका आप ले लोगे सी, सी के साथ अगर परपेंडिकुलर है तो सी का लेना डॉट प्रोडक्ट और इसकी वैल्यू को जीरो से इक्वेट कर देना, आपकी लैम्डा की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। Find the acute angle between the planes, नहीं प्लेन्स नहीं आएगा, प्लेन्स का क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा आपसे, है ना, प्लेन्स का क्वेश्चन नहीं आएगा, मैक्सिमम आपसे लाइन्स तक पूछा जाएगा। हाँ ये क्वेश्चन अच्छा है, है ना, एंगल बिटवीन लाइन्स पूछा जाता है, तो ये आप पढ़ लेना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है ना, आने का क्वेश्चन ये भी आ सकता है। बाकी प्रोबेबिलिटी वाले क्वेश्चन की बात करें तो प्रोबेबिलिटी वाला ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, है ना, इस क्वेश्चन को जरूर देख लेना आप लोग, ठीक है। बेसिक सा क्वेश्चन मैं आपको बताया था, प्रोबेबिलिटी में ऐसे वाले क्वेश्चन आ सकते हैं, है ना, इसको बोलते हैं कंडीशनल प्रोबेबिलिटी बोलते हैं, है ना, तो कंडीशनल प्रोबेबिलिटी आप जरूर पढ़ के चले जाओगे, ठीक है। तो ट्वेंटी टू नंबर आप कर लेना, ठीक है। और ये क्वेश्चन नहीं, ये क्वेश्चन मत करना, ये ज़्यादा मत करना, इसको ट्राई मत करना है क्वेश्चन, ठीक है। बाकी ये वाला क्वेश्चन तो कंफर्म है, एक क्वेश्चन आपका आएगा मैट्रिक्स के मेथड से आपको सॉल्व करना एक्स वाई और जेड, यानी सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस को आपको सॉल्व करना है, रैखिक समीकरण निकाय को आपको हल करना है। तो ये क्वेश्चन भी आप जरूर कर लेना, ये क्वेश्चन आपके फाइव मार्क्स में आते हैं, है, तो आप एनसीईआरटी से प्रैक्टिस कर लो, कहीं से प्रैक्टिस कर लो, लेकिन ये आपको मैं कहता हूँ कि प्रीवियस वाले क्वेश्चन जरूर ट्राई करना, ये आते हैं, ठीक है। इन्वर्स वाला क्वेश्चन अभी मत करो, है ना, इन्वर्स वाले क्वेश्चन अगर आता है तो अच्छी बात है, नहीं आता है तो छोड़ भी सकते हो। बाकी ये क्वेश्चन जरूर कर लेना, है ना, ये क्वेश्चन फाइव मार्क्स में पूछा जाता है, लास्ट ईयर भी आया था और इस साल भी आपके मॉडल सेट में ऐसा क्वेश्चन इसी पर बेस्ड है, जिसमें आपको मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू फाइंड आउट करनी होती है। ये आपका मैक्सिमम और मिनिमम चैप्टर का क्वेश्चन है, ठीक है। बात आता है कुछ इंपॉर्टेंट इंटीग्रल्स की, तो इंटीग्रल्स वाले मैंने क्वेश्चन का आपको पूरा सॉल्यूशन करा दिया है ना, टू थाउजेंड एटीन से लेकर एटीन, नाइनटीन, ट्वेंटी, है ना, ये सब जो क्वेश्चन थे तीन साल के जो कोई भी क्वेश्चन आए हुए थे वो मैंने आपको सॉल्व करा दिया है। उस वीडियो का डिस्क्रिप्शन इस वीडियो के एंड में आपको मिल जाएगा, वहाँ देख लेना उसको, ठीक है। ये दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, सारे क्वेश्चन एनसीईआरटी से और से थे, और जब मैंने आपको एनसीईआरटी में जब कराया था, मैंने आपको इंटीग्रल से क्वेश्चन कराया हुआ तो मैंने आपको वहाँ पर बता दिया था कि ये क्वेश्चन पहले पूछे गए हैं। बात आती है डिफरेंट, डिफरेंशियल इक्वेशन की, तो डिफरेंशियल इक्वेशन वाला ये सब क्वेश्चन जरूर देख लेना, ठीक है। ये दो क्वेश्चन यहाँ पर है, दो क्वेश्चन देखना एनसीईआरटी में मिल जाएगा, दोनों क्वेश्चन एनसीईआरटी में जो मैंने आपको डिफरेंशियल इक्वेशन के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए एनसीईआरटी में, वहाँ भी आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा, ठीक है। ये कर लोगे। बात आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन की बात करते हैं ना, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन की, एक मिनट, ट्वेंटी सेवन की बात करते हैं, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बिटवीन लाइंस, है ना, ये जरूर पढ़ लेना, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बिटवीन लाइंस, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपके फाइव मार्क्स के लिए, ठीक है। बाकी आते हैं लास्ट नंबर क्वेश्चन ट्वेंटी एट, जो क्वेश्चन ट्वेंटी एट है ये आपका एक क्वेश्चन है प्रोबेबिलिटी से, तो प्रोबेबिलिटी से बात के अकॉर्डिंग मॉडल के अकॉर्डिंग थ्री मार्क्स का क्वेश्चन आना चाहिए, नहीं तो वन मार्क्स का। तो थ्री मार्क्स में बाकी ये क्वेश्चन आपके वर्ड वाले प्रॉब्लम्स हैं, तो वर्ड वाले प्रॉब्लम्स आ सकते हैं, तो इस क्वेश्चन को एक बार जरूर देख लेना, ठीक है। वैसा ही क्वेश्चन प्रोबेबिलिटी का एक और भी क्वेश्चन है, है ना। क्वेश्चन अगर आपने देखा है, प्रैक्टिस करें तो अच्छी बात है। अच्छा, जिनको अगर समझ नहीं आ रहा सर कहाँ से करें, सॉल्यूशन कहाँ करें, तो सॉल्यूशन के लिए मैं एक पीडीएफ भेज दूंगा, है ना, मेरे पास कोई पीडीएफ होगा, उसमें सॉल्यूशन किया हुआ है प्रीवियस ईयर वाले, उसको वहाँ देख के समझ लेना। बाकी मेरे पास अब इतना टाइम तो नहीं है कि क्या करूँ, है ना, कि आपके लिए क्या क्या करूँ उतना समझ नहीं आ रहा मुझे, है ना। इसके चलते मेरे अपने काम बहुत रुक गए हैं, नहीं कर पाता हूँ आजकल, अपने काम भी मैं कर पा रहा हूँ। बाकी क्वेश्चन जरूर करना, है ना, लीनियर प्रोग्रामिंग वाला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, है ना। और मैंने लीनियर प्रोग्रामिंग वाले सारे क्वेश्चन वीडियो बनाए हुए, एक, एक, एक वीडियो बनाया मैंने एटीन, चाहे वो एटीन के हो, नाइनटीन के हो, चाहे वो ट्वेंटी के हो, चाहे वो ट्वेंटी टू को हो, सबका मैंने क्वेश्चन बताया है। तो सर जाके आप लीनियर प्रोग्रामिंग वाला सोल्यूशन देख लेना कैसे। ये क्वेश्चन फाइव पास का कंफर्म क्वेश्चन आता है तो कोई उसको छोड़ेगा नहीं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट हो गए टू थाउजेंड एटीन के।